हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे load state in our React Router application. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो कि the moment मैं मूवीज वाले पेज पे जाता हूँ तो हमारा जो Loading state है वो हमें दिखाई देता है एंड then उसके बाद हमें हमारा डेटा दिखाई दे रहा है। तो वो loading state का सिंपल मतलब ये है कि जब तक एक्चुअल डेटा मिल नहीं जाता है, हम हमारे जो यूज़र्स है, जो व्यूवर्स है, उनको बता सकते हैं हाँ भाई डेटा लोड हो रहा है, आप थोड़ा सा वेट कीजिए, है ना। दो हमारा मेन मकसद तो ये रहेगा कि loading state दिखे ही ना, ऑन the spot data आ जाए, बट समटाइम्स टाइम लगता है डेटा को फेच करने में, ठीक है। तो वो जो loading state आप कैसे क्रिएट कर सकते हो वो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। देखिए कल के वीडियो तक हमने देखा कि हम डेटा को कैसे फेच कर सकते हैं बिना यूज इफेक्ट की मदद से। आज loading state हमें चाहिए तो बिलीव मी गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए एक हुक है हमारे पास, useNavigation, इस पर आपको जाना है। बिलीव मी गाइस, ये जो हुक है ये एकदम मल्टीपर्पज़ you hook है एंड इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जिसमें से एक इसका काम है, यहाँ पे आप देख सकते हो, and that is global loading indicators, ठीक है। बेसिकली लोडिंग इंडिकेटर्स हमें ये देता है, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। ये देखो, the moment अगर आप इस हुक को यूज़ करते हो तो आपको navigation dot state dot location dot form data, JSON text, form action, form method, form encryption type, पता नहीं क्या कुछ है, बट हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए होगा navigation.state, ठीक है। I hope आपको पता चल गया होगा। तो अब देखो एक ग्लोबल स्टेट है ये, मतलब ऐसा होगा कि आपको वो loading state पाने के लिए let's imagine हम ये मूवीज वाले पेज पे हैं, जब तक ये डेटा आ नहीं जाता मुझे loading state दिखाओ। कल के दिन मैं इसको और फर्दर एक एक इंडिविजुअल पेज पे भी रिडायरेक्ट करके बताऊंगा, वहाँ पे भी जब तक उसका डेटा नहीं आ जाता loading state दिखाओ। कल के दिन let's say contact page पे भी मुझे कुछ एक्स्ट्रा डेटा सर्वर को भेजना है, तो जब तक वो नहीं हो जाता loading state दिखाओ। क्या मैं हर पेज पे लोडिंग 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 करके बैठूंगा? नहीं। आपको बेस्ट पार्ट यहाँ पे React Router ने एक कर दिया है एंड that is आपका ये जो ऐप लेआउट है, वंस हेडर सेट तो खत्म, हर पेज में आप हेडर रहेगा, फुटर रहेगा, आउटलेट में वो जो डेटा चिल्ड्रन है उसकी वो वन बाय वन चेंज होता रहेगा, राइट। उसी तरीके से हम ऐप लेआउट के अंदर ही loading state को डिफाइन करेंगे। अगर स्टेट लोडिंग है तो लोडिंग दिखाओ, वरना डेटा दिखाओ, सिंपल। तो देखो ऐप लेआउट पे आपको आना होगा, तो let's use our useNavigation, हाँ यूज नेविगेट हमने उस दिन यूज़ की थी एरर पेज के लिए, गो बैक बटन के लिए। Now this time it's a useNavigation. यहाँ पे आप खुद ही देख सकते हो ना, ये कंफ्यूज नहीं होना, यूज नेविगेट अलग है, useNavigation अलग है। मुझे तो लग रहा है यार React से ज़्यादा हम हुक्स यहीं पर ही पढ़ ले रहे हैं, <laughs> है ना, this is it, ठीक है। अब ये आपको मल्टीपल डेटा रिटर्न करता है एक साथ, तो उसको बस आप स्टोर कर लीजिए। एंड uh, फिलहाल मैं इसको नेविगेशन बोल के एक वेरिएबल है, कॉन्स्ट वेरिएबल, उस पर स्टोर कर देता हूँ। अब एक बार मैं दिखाना चाहता हूँ कि आपको इसके अंदर मिल क्या रहा है, क्योंकि ये जानना ज़रूरी है, राइट। तो यहाँ पे चलते हैं, मैं इस एक बार इंस्पेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे चलता हूँ कंसोल पे, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। सो आ, कहीं ना कहीं आ, या या this is it, ये है, ये देखो देखो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको रीड करके बताया था, ये देखो स्टेट है, आई टेक्स्ट है, लोकेशन है, जेसन है, फॉर्म का मेथड है, ये form action, data encryption type थोड़ी देर पहले उन्होंने दिखाया था, हमें भी वो मिल गया। बट एक चीज़ है यहाँ पे एंड that is ये वाला पर्टिकुलर पोर्शन, ये ये जो पार्ट है इसको आपको नहीं भूलना है, that is state. वो जो useNavigation hook है उसके अंदर हमें स्टेट मिलता है जिसकी डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज है। फिलहाल तो अभी आपको आइडियल दिखाई दे रहा है, है ना। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ स्टेट पे, सो या this is it. देखो यहाँ पे आप देख सकते हो navigation dot state triple equal to loading. देखो क्या होता है, आइडियल होगा, लोडिंग होगा, फिर आइडियल होगा, या तो आइडियल, सबमिटिंग, लोडिंग, आइडियल। तो ये यहाँ पे देखो navigation.state अगर आप यूज़ करते हो तो ये कुछ डेटा आपको मिलता है। आइडियल मतलब कि कोई पेंडिंग स्टेज नहीं है, सब परफेक्ट हो चुका है। Submitting, it means a route action is being called due to form submission. तो ये सबमिटिंग पार्ट है, जब आप फॉर्म क्रिएट करते हो, कोई एपीआई का रिक्वेस्ट यूज़ करो, लेट से आप एक पोस्ट रिक्वेस्ट यूज़ कर रहे हो, you know अपना फ्रंट एंड का डेटा सर्वर को देने के लिए, तो उस समय जो टाइम लग रहा है तब उस समय ना इसका स्टेज सबमिटिंग आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा। एंड तीसरा है लोडिंग, मतलब the loaders for the next routes are being called, मतलब जिस पेज पे आप हो उसके बाद आप एक दूसरे पेज को कॉल कर रहे हो तो उसके बीच में भी तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ना, तो उस बीच ये loading state आ जाता है। तो navigation.state में we have this idle, submitting and then loading as value. तो अगर हमारा navigation.state जो है, देखना यहाँ पे, if navigation.state की जो value if it is triple equal to your loading, ये देखो ओ my God automatic suggestion आ रहा है, देखो लोडिंग, बस खत्म, रिटर्न लोडिंग इस तरीके से, ठीक है, this is it. अगर ये है तो ये एल्स ये हो जाएगा, सिंपल, बस इतना ही करना था गाइस, इतना ही है। मैं इसको एक बार हटाता हूँ, एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। ओ my God ये बहुत ज़्यादा फास्ट हो गया इसलिए आपको पता नहीं चला, बट कहीं ना कहीं कंसोल में एटलीस्ट ऑल राइट ये कोने में वो डेटा दिख के आता है, ठीक है, बट आपका काम हो गया। बस अब आपको करना ये है कि ये जो हार्डकोर डेटा है इसके बदले हम अपना खुद का एक लोडिंग का जो यूज़र इंटरफेस है वो क्रिएट करेंगे। तो अगेन आपको आना होगा आपके लेआउट में, इस पर्टिकुलर लेआउट में यहाँ पे मैं लोडिंग डॉट जेएसएक्स करके एक फाइल क्रिएट करने वाला हूँ, ठीक है। So it's loading dot J S X and I have this particular piece of code, simple बच्चों वाला एकदम। लोडिंग ऑब्वियस है, एक कंपोनेंट React में ऐसे डिफाइन करेंगे। रिटर्न एक डिव लिया, कंटेनर एंड लोडर सेक्शन, ये सी एस एस फाइल का नाम है, एंड एक और डिव ली जिसमें क्लास लोडर ऐड कर दिया। तो बेसिकली ये है कुछ इस तरीके का, आप देख सकते हो वो जो एक इफेक्ट पाने के लिए कहाँ चला गया, आ, वो इफेक्ट को पाने के लिए हमें इतना, ये देखो लोडर का सेक्शन एंड इतना लंबा कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। And don't worry, source code बिल्कुल फ्री है। एंड वन मोर टाइम, मेरे पूरे यूट्यूब वीडियोस जर्नी में जितने भी मेरे वीडियोस है सब सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में, इसको जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। या इतना मेरा काम हो गया है, इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, लोडिंग को कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, ठीक है। ये एक कंपोनेंट है, ऐप लेआउट पे आऊँगा, ये जो पर्टिकुलर पार्ट के बदले मेरा जो लोडिंग वाला कंपोनेंट है उसको मैं कॉल कर दूंगा, ख़त्म, मेरा काम हो गया। बस गाइस इतना ही करना और कुछ नहीं करना है। अगर loading state है तो ये दिखाई देगा, एल्स आपका डेटा आ जाएगा, खत्म। सो या guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। मैंने कहा ना आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। क्यों? क्योंकि इतना सिंपल हो गया है, वरना सच में हर एक पेज पे एक एरर का कंपोनेंट, एक लोडिंग कंपोनेंट, याद है हम कैसे बनाते थे पहले, जगह जगह एपीआई में जाके वो लोडिंग को पहले फॉल्स ट्रू, कितना मेहनत का काम था। बट अब देखो ना, कुछ मेहनत ना सहनत, बस हो गया ख़त्म, है ना, इतना ज़्यादा awesome. So yeah this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। एंड ये बहुत फास्ट हो रहा है इसलिए आपको दिख नहीं रहा है, बट कोई नहीं, आप नेटवर्क टैब में जाके थ्रॉटलिंग या तो फास्ट थ्री जी या स्लो थ्री जी करके चेकआउट कर सकते हो। एंड गाइस बताना चाहूँगा, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, कुछ भी डाउट हो कमेंट जरूर कीजिएगा गाइस, मुझे बहुत खुशी होगी आपकी हेल्प करने में। एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा। आप गाइस, आपके सपोर्ट के बिना मेरा चैनल तो कुछ भी नहीं है, तो इतनी मैं मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, राइट। एंड ऑब्वियसली मुझे खुशी भी है इसमें, लेकिन मैं चाहता हूँ प्लीज़ आप भी अगर सब्सक्राइब कर दोगे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगा एंड मैं और ऐसे ऑसम वीडियोस आगे लेके आने वाला हूँ, आप उसको मिस नहीं कर सकते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.